हेलो एवरीवन, मैं Sanchita Jain Magnet Brains Hindi medium channel पर आप सभी का स्वागत करती हूँ। मैग्नेट ब्रेन्स प्रोवाइड कराता है आपको क्लास सेवन से लेकर क्लास ट्वेल्थ तक के सारे कोर्सेज। हम प्रोवाइड कराते हैं आपको क्वालिटी एजुकेशन, वो भी बिल्कुल फ्री। जी हाँ, तो देर किस बात की, आइए और जुड़िए मैग्नेट ब्रेन्स के साथ। आज के सेशन में मैं लेके आई हूँ आप सभी के लिए क्लास टेंथ की सोशल साइंस में इतिहास के एक चैप्टर का quick revision, जो कि है मुद्रण संस्कृति और आधुनिक दुनिया के बारे में। मुद्रण संस्कृति और आधुनिक दुनिया अपने आप में एक बहुत बड़ा चैप्टर है, इसलिए इसका quick revision आपको दो पार्ट में कराया जाएगा। अभी मैं आपको करा रही हूँ पार्ट वन का quick revision, और ये quick revision मात्र पंद्रह मिनट में होगा, जिसमें <coughs> पंद्रह मिनट में ही इस चैप्टर के जितने इंपॉर्टेंट टॉपिक्स रहेंगे वो आपको बताए जाएंगे। और इस चैप्टर को पहले हमने तीन पार्ट में कवर किया है। तीन पार्ट में चैप्टर को कंप्लीट करने के बाद इसके NCERT solutions, multiple choice questions, most important questions और वन शॉट रिवीजन, ये सारी चीज़ें जो हैं <coughs> इस चैप्टर के बारे में कराई गई हैं। और इन सब की लिंक जो है, इन सारे वीडियोस की जो लिंक है नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है, वहां से जाके आप ये सारी चीज़ें बहुत अच्छे से पढ़ सकते हैं। तो आज के सेशन को फटाफट से ज़्यादा से ज़्यादा आप सभी लाइक कर दें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दें। अब शुरू करते हैं हम मुद्रण संस्कृति और आधुनिक दुनिया का quick revision part वन। चलिए <coughs> तो सबसे पहले पूरे विश्व में छपाई की शुरुआत कब से मानी जाती है? मुद्रण की शुरुआत या प्रिंटिंग की शुरुआत पूरे विश्व में कब से मानी जाती है, किस तरीके से छपाई की शुरुआत हुई, सबसे पहले अपन इसको जान लेते हैं। तो <coughs> छपाई का विकास सबसे पहले चीन, जापान और कोरिया में हुआ था। कहाँ कहाँ? चीन, जापान और कोरिया में हुआ था। इसकी शुरुआत जो है चीन में पाँच सौ चौरानवे ईस्वी के बाद हुई और इसमें लकड़ी के गुटके या तख्ती पर <coughs> स्याही लगाकर कागज पर छपाई की जाती थी। चीन में कब शुरू हुई? चीन में जो है पाँच सौ चौरानवे ईस्वी के बाद जो है <coughs> छपाई का काम शुरू हुआ और छपाई कुछ इस तरीके से की जाती थी कि एक लकड़ी ली जाती थी, लकड़ी पे <coughs> अक्षर उकेरे जाते थे और उस पर फिर स्याही लगाई जाती थी और स्याही लगाकर उसके ऊपर पेपर रखा जाता था। तो जो भी उस तख्ती पर या उस काठ पर या उस लकड़ी पर या उस गुटके पर लिखा होता था वो छप के उस कागज में आ जाता था। तो आप सोचें कि <coughs> प्राचीन विश्व में जब चीन से छपाई की शुरुआत हुई थी तो कितनी कठिनाई से छपाई होती थी तब। <coughs> अब देखें, उन दिनों कागज पतला और छेददार होता था। उन दिनों कागज जो होता था बहुत पतला होता था और छेद वाला होता था, जिस पर दोनों तरफ छापना संभव नहीं था। यानी कि कागज के, मान लो ये कागज है, कागज के इस तरफ और इस तरफ दोनों तरफ छपाई संभव नहीं थी, इसलिए कागज को एक आर्किडियन की तरह मोड़ा गया। चीनी छपाई की एक शैली है आर्किडियन शैली, अकार्डियन शैली, तो उस शैली में जो है मोड़ा जाता था और सिल दिया जाता था, <clears throat> जिससे जो है एक के बाद एक कागज छपा छाप करके एक के नीचे एक लगा दिए जाते थे। अब देखें, लंबे समय तक चीन जो है मुद्रित वस्तुओं का सबसे बड़ा उत्पादक था, क्योंकि छपाई जो है सबसे पहले कहाँ शुरू हुई थी भाई? छपाई जो है सबसे पहले चीन में ही शुरू हुई थी और चीन ही भारत में जो है सबसे ज़्यादा कागज़ बनाता है और सबसे <coughs> सबसे पहले कागज़ भी चीन में ही बनाया गया था। आगे बात करें अब, <coughs> चीन में सिविल सर्विस परीक्षा के जरिए लोगों की डिमांड थी। इस परीक्षा में बैठने वाले उम्मीदवारों के लिए भारी मात्रा में पठन सामग्री मुद्रित की गई। यानी कि जो चीन की प्रशासनिक सेवा थी, चीन का जो प्रशासन था, वहां पर वहां पर जो है व्यक्तियों की नियुक्ति, अधिकारियों की नियुक्ति परीक्षा के माध्यम से करी जाती थी। तो विद्यार्थी परीक्षा देते थे, विद्यार्थियों को पढ़ने के लिए पाठ्य सामग्री की आवश्यकता थी, पाठ्य सामग्री में कॉपी किताबें आएंगी। तो इस तरीके से चीन में जो है छपाई की शुरुआत मानी जाती है और चीन में विद्यार्थियों के लिए सर्वाधिक किताबें छापी जाती थी। उसके बाद देखें <coughs> सत्रहवीं शताब्दी तक की बात करें तो सत्रहवीं शताब्दी तक जैसे जैसे चीन चीन में शहरी संस्कृति विकसित होना शुरू हुई, शहरी संस्कृति का विकास होना शुरू हुआ, चीन में छपाई का उपयोग कई उद्देश्यों के लिए भी किया जाने लगा। अब <coughs> मुद्रित सामग्री जो थी, प्रिंटिंग की सामग्री जो थी, अब केवल बुद्धिजीवियों या अधिकारियों तक ही सीमित नहीं थी। यानी कि अब तक जो है विद्यार्थियों और अधिकारियों के लिए सामग्री मुद्रित की जाती थी, <coughs> किताबें छापी जाती थी, अब वो केवल बुद्धिजीवियों या अधिकारियों तक ही सीमित नहीं थी, बल्कि बल्कि अब व्यापारी भी मुद्रित सामग्री का उपयोग करने लगे थे और इससे व्यवसाय से संबंधित खातों का रखरखाव जो है आसान हो गया था। तो ये तो बात हो गई चीन में <coughs> छपाई की और छपाई की शुरुआत विश्व में किस तरीके से मानी जाती है उसकी बात हो गई। अब देखें आगे, <coughs> पढ़ने के शौकीन लोगों के लिए, जो व्यक्ति पढ़ने के शौकीन थे उनके लिए कहानियां, कविताएं, आत्मकथाएं, नाटक आदि भी प्रकाशित होने लगे थे। और खाली समय में पढ़ना क्या बन गया था भाई, फैशन बन गया था। लोग खाली समय में अक्सर पढ़ने के लिए टाइम दिया करते थे, पढ़ने को महत्व दिया करते थे और उस समय खाली समय में पढ़ना एक फैशन बन गया था। उसके बाद देखें, अमीर वर्ग की महिलाओं में पढ़ने का शौक बढ़ता गया और कई महिलाओं ने कई महिलाओं ने जो है कविताएं और कहानियां भी लिखी। इतनी बात हो गई। अब देखें आगे, <coughs> जापान में मुद्रण की अब हम बात करें, ठीक है, अभी हमने चीन की बात करी थी, अब हम बात करेंगे जापान की। तो जापान में मुद्रण या जापान में प्रिंटिंग, तो <clears throat> लगभग सात सौ अड़सठ से सात सौ सत्तर ईस्वी तक बौद्ध धर्म के प्रचारकों द्वारा, <clears throat> किसके द्वारा? <clears throat> बौद्ध धर्म के प्रचारकों द्वारा मुद्रण तकनीक जो है जापान में लाई गई थी। तो जापान में मुद्रण तकनीक चीन से कैसे लाई गई, किनके द्वारा लाई गई? बौद्ध धर्म के प्रचारकों द्वारा लाई गई। इसके बाद देखें, जापान में सबसे पुरानी किताब बौद्ध धर्म के डायमंड सूत्र आठ सौ अड़सठ ईस्वी में छपी थी। <clears throat> तो डायमंड सूत्र किस धर्म की किताब थी? बौद्ध धर्म की किताब थी जो कि जापान में छपी थी। उसके बाद देखें, पुस्तकालयों और दुकानों में हाथ से छपी किताबें मिलती हैं। पुस्तकालयों और दुकानों में किससे हाथ से हाथ से छपी हुई किताबें मिलती हैं। उस समय अनेक विषयों पर किताबें उपलब्ध थी, जैसे कि स्त्री <coughs> स्त्रियों पर किताबें, उसके बाद वाद्य यंत्रों पर किताबें यानी कि संगीत पर किताबें, गणना <coughs> यानी कि गणित पर किताबें, चाय समारोहों पर किताबें, फूलों की सजावट से संबंधित किताबें, शिष्टाचार से संबंधित किताबें, तो खाना बनाना यानी कि कुकिंग की किताबें और प्रसिद्ध स्थानों की किताबें जो है, इन विषयों पर <coughs> इन विषयों से संबंधित किताबें जो हैं उस समय मिलती थी। अब आगे देखें, अब उसके बाद यूरोप में Print का आगमन कैसे होता है? पहले जी चीन, फिर जापान, फिर यूरोप। तो यूरोप में Print का आगमन किस तरीके से होता है इसको भी जान लेते हैं। तो <coughs> महान इतालवी खोजकर्ता, एक इटालियन खोजकर्ता है मार्को पोलो। कौन है? मार्को पोलो। जब वे बारह सौ पंचानवे में चीन से लौटे, जब मार्को पोलो बारह सौ पंचानवे में चीन से लौटे तो अपने साथ वुड ब्लॉक प्रिंटिंग <coughs> यानी कि जो लकड़ी की लकड़ी के सहारे जो छपाई होती थी उस छपाई <laughs> को वुड ब्लॉक प्रिंटिंग कहा जाता है। तो वे अपने साथ वुड ब्लॉक प्रिंटिंग के बारे में जानकारी लेके आए थे। इसके साथ ही इटली में छपाई शुरू हुई थी, यानी कि यूरोप में छपाई शुरू हुई। उसके बाद छपाई का प्रयोग जो है शेष यूरोप में भी फैल गया। <coughs> उसके बाद देखें पंद्रहवीं शताब्दी की शुरुआत तक, कब तक? पंद्रहवीं शताब्दी की शुरुआत तक यूरोप में विभिन्न प्रकार की सामग्रियों को मुद्रित करने के लिए वुड ब्लॉक प्रिंटिंग का व्यापक रूप से उपयोग किया गया था। चलिए भाई, <coughs> तो ये बात हो गई भाई यूरोप में Print का आगमन किस तरीके से होता है। अब भाई बहुत ही महत्वपूर्ण बात आती है, बहुत ही महत्वपूर्ण बात आती है जो कि है गुटेनबर्ग के प्रिंटिंग प्रेस के बारे में।
योहान गुटेनबर्ग। गुटेनबर्ग का पूरा नाम था योहान गुटेनबर्ग और ये थे योहान गुटेनबर्ग और ये है उनका प्रिंटिंग प्रेस। अब देखें भाई 1430 के दशक में <coughs> यूरोप की ही बात हो रही है, 1430 के दशक में <coughs> जोहान या योहान गुटेनबर्ग ने प्रिंटिंग प्रेस का आविष्कार करके इस क्षेत्र में जो है क्रांति ला दी। गुटेनबर्ग कौन थे भाई? गुटेनबर्ग, योहान गुटेनबर्ग जो थे एक व्यापारी का पुत्र था। उन्होंने बचपन से ही जैतून और तेल निकालने वाली मशीनें देखी थी। उन्होंने पत्थरों को चमकाने की कला भी सीखी थी और गुटेनबर्ग के पास अपनी ज़रूरत का सारा ज्ञान और अनुभव था, जिसके इस्तेमाल से प्रिंटिंग तकनीक को और बेहतर बनाया जा सकता था, क्योंकि <clears throat> उन्होंने इन सारी चीज़ों का इस्तेमाल किया था, ये सारी चीज़ें देखी थी और कुछ कलाएं भी सीखी थी। तो उन्होंने अपने प्रिंटिंग प्रेस को, जो योहान गुटेनबर्ग के द्वारा बनाया गया पहला प्रिंटिंग प्रेस था, उन्होंने अपने प्रिंटिंग प्रेस को एक जैतून का तेल निष्कर्षण मशीन के आधार पर तैयार किया था। <clears throat> उसके बाद देखें, गुटेनबर्ग ने अपने सांचों का उपयोग करके मुद्रित करने के लिए पत्र बनाए और 1448 ईस्वी तक गुटेनबर्ग का प्रिंटिंग प्रेस जो है काफी प्रभावी हो गया। ये है गुटेनबर्ग और ये है उनका एक प्रिंटिंग प्रेस, ठीक है। <coughs> तो इस तरीके से योहान गुटेनबर्ग ने विश्व का प्रथम प्रिंटिंग प्रेस बनाया था। किसने बनाया था? योहान गुटेनबर्ग ने विश्व का प्रथम प्रिंटिंग प्रेस बनाया था और उन्होंने उन्होंने उस प्रिंटिंग प्रेस से सबसे पहले बाइबल को अपने प्रेस में छापा था। तो योहान गुटेनबर्ग के द्वारा छापी गई पहली पुस्तक कौन थी? बाइबल। प्रश्न बनता है यहाँ से कि दो प्रश्न बनते हैं। <coughs> एक तो ये कि विश्व में सर्वप्रथम प्रिंटिंग प्रेस का निर्माण किसने किया? तो योहान गुटेनबर्ग ने किया। किस आधार पर किया? जो उनकी जैतून निकालने की मशीन थी, ते, <coughs> तेल निकालने की मशीन थी, वो उस प्रिंटिंग प्रेस का आदर्श बनी और उस प्रिंटिंग प्रेस के द्वारा छापी गई पहली पुस्तक कौन सी थी? तो उस प्रिंटिंग प्रेस के द्वारा छापी गई पहली पुस्तक थी बाइबल, ठीक है। अब शुरुआती समय में छपी हुई किताबें जो है डिजाइन की दृष्टि से अनुलिपि से मिलती जुलती थी, ठीक है। धातु के अक्षर हस्तलेखन से मिलते जुलते थे। योहान गुटेनबर्ग ने क्या किया? <coughs> अपने प्रिंटिंग प्रेस में धातु से अक्षर बनाए, जैसे कि ए बी सी डी आबा सादा जो भी अक्षर होते हैं, ठीक है, तो वो अक्षर जो है धातु के अक्षर बनाए और उन अक्षरों को जो है <coughs> उस प्रिंटिंग प्रेस में अटैच किया और फिर वो अक्षर स्याही, उन अक्षरों में स्याही लगा दी जाती थी, फिर वो अक्षर जो है उस पर पेपर पर छापे जाते थे। उसके बाद 1450 और 1550 के बीच 100 वर्षों में यूरोप के अधिकांश हिस्सों में प्रेस स्थापित किए गए थे, प्रिंटिंग प्रेस स्थापित किए गए थे। इसका प्रभाव यह हुआ कि पंद्रहवीं शताब्दी के उत्तरार्ध में यूरोपीय बाजारों में 20 मिलियन से अधिक पुस्तकें छप चुकी थीं। भाई कब से कब तक? 1450 से 1550 तक, यानी कि 15वीं शताब्दी के <coughs> उत्तरार्ध में यूरोप के बाजारों में 20 मिलियन से भी अधिक पुस्तकें छप चुकी थीं और सत्रहवीं शताब्दी में सत्रहवीं शताब्दी में यह संख्या बढ़कर 200 मिलियन हो गई। ठीक है, <coughs> तो ये बात किसके बारे में हो गई? ये बात हो गई योहान गुटेनबर्ग के प्रिंटिंग प्रेस के बारे में और विश्व में छपाई की शुरुआत किस तरीके से हुई। सबसे पहले चीन, जापान और कोरिया में आया, फिर चीन से जापान में और जापान से यूरोप में मार्को पोलो के द्वारा जो है मुद्रण संस्कृति को लाया गया। तो ये हुआ अपना मुद्रण संस्कृति और आधुनिक दुनिया का पार्ट वन quick revision. अगला quick revision बहुत ही जल्दी आपके सामने आएगा पार्ट टू के रूप में। तो अब आपको क्या करना है, आपको जो है मैग्नेट ब्रेन्स के यूट्यूब चैनल, वेबसाइट, एप्लीकेशन से जुड़ा रहना है। अगर आप ई बुक्स और ई नोट्स भी चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दी गई है, वहां से आप दोनों चीज़ें अवेल कर सकते हैं। साथ ही साथ हम प्रोवाइड कराते हैं आप सभी के लिए ये top courses with high quality education के साथ एकदम फ्री में। और मैग्नेट ब्रेन्स जो है यूट्यूब के अलावा अदर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म जैसे कि फेसबुक, इंस्टा, ट्विटर और टेलीग्राम पर भी अवेलेबल है। तो आज के सेशन को आप सभी को <coughs> ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करना है, शेयर करना है और चैनल से जुड़ी सारी अपडेट को जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी करना है। हमारे साथ बने रहें, जुड़े रहें, पढ़ते रहें, खुश रहें। Thank you so much.